हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और सेफ होंगे। लास्ट लेक्चर में देखा हुआ था कि ई बिजनेस क्या होता है, ई कॉमर्स क्या होता है, ठीक है, दोनों में डिफरेंस समझा हुआ था। तो वहाँ के हिसाब से तो आई थिंक मैंने आपको ये बताया था कि ई कॉमर्स दरअसल एक क्या है, पार्ट है ई बिजनेस का। लेकिन जैसे ई कॉमर्स में भी बहुत सारे वर्क होते हैं ना, मैंने बताया था कि ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जितने भी काम होंगे हम किस कैटेगरी में रखेंगे, आपको ई कॉमर्स की कैटेगरी में रखेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे वर्क हैं जो ट्रांजैक्शन से रिलेटेड हैं। तो सबसे ज़्यादा हमारा जो ऑनलाइन गुड्स और सर्विसेज का क्या होता है, ट्रांजैक्शन होता है, पेमेंट्स, कार्ड प्रोसेसिंग का जितने भी सारे वर्क होते हैं उन सबको यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अच्छे तरीके से डिस्कस कर लेते हैं। यही पूरे हमें यहाँ पे क्या करना, सब्जेक्ट या सिलेबस में पढ़ना है, ठीक है। तो आई होप कि आपको एक, आप आजकल सिंपल ट्वेंटी वन सेंचुरी में है तो आपको इतना तो पता ही होगा यार कि ई कॉमर्स पे वर्क कैसे, मतलब ऑनलाइन शॉपिंग कैसे हो रही है। नहीं तो मैं एक छोटा सा व्यू दे दे रहा हूँ कि ऑनलाइन शॉपिंग में क्या क्या होता है, ये आप माइंड में लेके चलना, ठीक है, क्योंकि हमको पूरा ई कॉमर्स ही पढ़ना है। तो आप एक क्लास में तो पूरा आपका ई कॉमर्स नहीं हो पाएगा, लेकिन हाँ एक माइंड में व्यू बना के चलो कि जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो क्या क्या चीज़ें होती हैं, जिससे कि मैं कोई पॉइंट समझाऊँ तो आपको समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ई कॉमर्स में जो आप शॉपिंग करते हो उसका एक बेसिक प्रोसेस क्या होता है मैं यहाँ पे समझा दे रहा हूँ, जिससे कि मैं आपको कोई पॉइंट समझाऊँ तो आपके माइंड में ये स्ट्रक्चर होना चाहिए, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर होगा हमारे लिए ना। जैसे आप क्या करते हो, सिंपल सी बात है, एक सिस्टम के थ्रू, एक लैपटॉप के थ्रू क्या करते हो, यहाँ पे आप क्लिक करते हो, शॉपिंग करते हो किसी वेबसाइट के थ्रू। मैंने बताया था कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, चाहे अमेजॉन हो चाहे फ्लिपकार्ट हो, इन सब का यूज करके आप क्या करते हो, कोई आर्डर प्लेस करते हो, ठीक है। जब कोई आर्डर प्लेस करते हो, मतलब कोई प्रोडक्ट क्या करते हो आप सिलेक्ट करते हो। कहने का मतलब ये हुआ कि कोई आप प्रोडक्ट क्या करते हो यहाँ पे सिलेक्ट करते हो। जैसे आप ऑफलाइन करने जाते हो ना, आप कार्ट लेते हो, ठीक है, वहाँ पे क्या करते हो आप कई सारे प्रोडक्ट जो आपको सिलेक्ट करना होता है वो सारे आप क्या करते हो, सिलेक्ट करते हो। ऐसे यहाँ पे भी ऐड टू कार्ट करते हो, ठीक है, जो जो प्रोडक्ट आपको पसंद आते हो उसको ऐड टू कार्ट करते हो। ऐड टू कार्ट का मतलब आप सिलेक्ट करके रख लेते हो, ठीक है। सिलेक्ट करने के रखने के बाद आर्डर प्लेस करते हो, और आर्डर प्लेस करने के बाद आपको पूरा प्रोसेस वहाँ पे आप सब दे, देख ही रहो। आप ऑनलाइन शॉपिंग करके टेस्ट भी कर लेना एक बार, ठीक है, अगर किसी ने ना किया हो तो जाकर टेस्ट जरूर कर लेना, क्योंकि वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक करके। उसके बाद आप सभी को पता है पेमेंट करना होता है, ये थर्ड पार्टी टूल होता है, बैंक होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने प्रोडक्ट को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद आपने क्या किया, जितना पेमेंट हुआ आपने पेमेंट किया, तो बैंक वहाँ से इनेबल होती है, बैंक इनेबल होती है, आपके अकाउंट से क्या करवाती है, पेमेंट करवाती है, और फिर जाके यहाँ पे आपका ऑर्डर कंप्लीटली क्या हो गया, प्लेस हो गया। आपका ऑर्डर क्या हो गया, प्लेस हो गया। ऑर्डर प्लेस होने के बाद अब सिंपल सी बात है, वेयर हाउस होते हैं, वेयर हाउस मतलब गोडाउन होते हैं ना, स्टोर्स होते हैं, तो आपका वो ऑर्डर वहाँ पे जाएगा, ठीक है। वहाँ पे भी आपके क्या होते हैं, ऑटोमेटेड सिस्टम भी होता है, अभी आगे हम लोग सब पढ़ेंगे पूरा प्रोसेस क्या क्या होता है, और साथ ही साथ एम्प्लॉय लगे होते हैं। तो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि यहाँ का जो पर्सन होगा वो इसको बताएगा कि हाँ ये ऑर्डर प्लेस हो चुका है। तो यहाँ से कहीं ना कहीं पैकिंग होनी क्या हो जाएगी, शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो आपके प्रोडक्ट क्या हो जाएगी, यहाँ से पैकिंग हो जाएगी। पैकिंग होने के बाद शिपिंग हो जाएगी, ठीक है। तो शिपिंग हो जाएगी तो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आप तक पहुँच जाता है। तो ये एक बेसिक सिस्टम मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, क्या क्या प्रोसेस या स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। अगर मैं ऐसे ब्लॉकली के लिए बात करूँ, मतलब यहाँ पे मैं ऊपर ऊपर से बात करूं तो यहाँ पे तो बोल सकता हूँ यार आप ऑर्डर प्लेस करते हो, सिलेक्ट करते हो प्रोडक्ट को, आप पेमेंट, पेमेंट करते हो, पेमेंट करने के बाद वेयर हाउस में जाता है, आपका रिक्वेस्ट जाती है, वहाँ से पैकिंग होती है, फिर शिपिंग होती है और ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू आपके यहाँ तक आपका प्रोडक्ट पहुँच जाता है। क्लियर है ये बात? यहाँ पे ये प्रोसेस को माइंड में अपने रखना आप, ठीक है। अगर आपने शॉपिंग करी है तो ये प्रोसेस आपको पता होगा, अगर नहीं करी है तो भी आप एक बार ट्राई जरूर कर लें जाकर के, आप ई कॉमर्स या किसी फ्लिपकार्ट प्लेटफॉर्म पर जाके आप एक बार ट्राई कर लें कि, अ, ऑनलाइन शॉपिंग होती कैसे है, तो वहाँ पे आप और अच्छा रिलेट कर पाएंगे आप खुद को, ठीक है। यहाँ पर जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्लियर है। तो आज फिलहाल हम टॉपिक में मेनली क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं फ्रेमवर्क ऑफ ई कॉमर्स। तो आज की क्लास में बेसिकली हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, फ्रेमवर्क ऑफ ई कॉमर्स। देखिएगा फ्रेमवर्क क्या होता है, मैंने एक बेसिक डेफिनेशन यहाँ पे लिख दी है। अब framework is a set of conceptual structure and guidelines used to build anything. मतलब जब भी आप कुछ भी बनाते हो यार, रियल लाइफ की बात हो चाहे प्रोग्रामिंग की बात हो, जब भी आप कुछ बनाते हो तो उसका एक बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा, ठीक है, और क्या क्या गाइडलाइंस आप फॉलो करके उन चीज़ों को बनाओगे, ठीक। यही जो आपका पूरा का पूरा क्या होता है, लॉजिकल स्ट्रक्चर होता है, पूरा स्टेप्स को शो कराते हैं, वही क्या होता है आपका एक फ्रेमवर्क होता है। दरअसल आप कोई भी काम करने जा रहे हो तो उसका माइंड में क्या बनाते हो, सेटअप बनाते हो कंप्लीट, वही क्या हो गया आपका फ्रेमवर्क हो गया। लैंग्वेज में आपने सुना होगा यहाँ पे जैसे डॉट नेट एक फ्रेमवर्क है, मतलब कहीं ना कहीं आपको जो भी चीज़ें आप बनानी नहीं है कुछ, मतलब क्या करना है, आपको गाइडलाइंस दी गई हैं, आपको स्ट्रक्चर दी गए हैं, बस उस पर क्या करना है, वर्क करना है। लोग कहते हैं ना कि यार आजकल, अ, हर जगह क्या आ चुके हैं, फ्रेमवर्क आ चुके हैं, ठीक है। जैसे आप क्या पढ़ते हो, पीएचपी पढ़ते हो, तो पीएचपी लैंग्वेज कोर पीएचपी जो पढ़ता है वो बहुत मेहनत करता, करना पड़ता है, बहुत सारे काम खुद से करने पड़ते हैं। लेकिन जैसे लारावेल वगैरह या जुमला वगैरह अगर फ्रेमवर्क आप यूज कर रहे हो यहाँ पे, तो उसमें सारी चीज़ें दी होती हैं, बस आपको क्या करना होता है, हाँ लॉजिक वगैरह इंप्लीमेंट करना होता है, क्योंकि पूरा स्ट्रक्चर वगैरह गाइडलाइंस दी होती है कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो ऐसे ही अगर आप ई कॉमर्स की बात करने जा रहे हो, आप ई कॉमर्स एक कंपनी ओपन करने जा रहे हो, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनाने जा रहे हो, तो आपको वहां पे उसका फ्रेमवर्क जानना होगा कि कैसे हम एक ई कॉमर्स कंपनी को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्रिएट करके एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो मेनली इसके फ्रेमवर्क में यहाँ पे, मेनली इसके फ्रेमवर्क में चार स्टेप यहाँ पे क्या है, इन्वॉल्व है। कितने स्टेप यहाँ पे हैं, फोर स्टेप्स हैं। ध्यान देना। जैसे पहला लेबल मान लो या स्टेप मान लो, जैसे मैंने मान लिया यहाँ पे ये लेबल वन है, क्या है, लेबल वन है। लेबल वन का मतलब देखिए पहला काम क्या होगा, पहला काम ये होगा यार आपको स्ट्रक्चर बनाना होगा, ठीक है। आपको क्या बनाना होगा, स्ट्रक्चर, नेटवर्क स्ट्रक्चर या नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर। इसका मतलब है कि देखिए आप ये काम ऑनलाइन करने जा रहे हो, अगर आप ये काम ऑनलाइन करने जा रहे हो तो सिंपल सी बात है कि आपके पास एक ऐसा नेटवर्क होना चाहिए, एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए कि जिसके थ्रू आप सारे एम्प्लॉयज हों, चाहे आपके कस्टमर्स हों, चाहे आपके सप्लाई, मतलब जितनी भी लोग होते हैं इस सिस्टम में, E-commerce सिस्टम में, सबको सबको हम सबको हम मैनेज कर सकें यहाँ पे। क्लियर है? तो जैसे आप ये समझो थोड़ी देर के लिए, अभी मैं बात यहाँ पे कर रहा हूँ, जैसे आप वेबसाइट से डेटा क्या करते हो, अगर वेबसाइट से डेटा आप क्या करते हो यहाँ पे सिंपल शेयर कराते हो, कोई वेबसाइट होती है, लेकिन आप से बोला जाता अगर इंटरनेट ना होता, अगर इंटरनेट ना होता तो आपका डेटा शेयर ना होता। इसका मतलब है पहले कनेक्शन बना है, पहले क्या बना है, कनेक्शन बना होगा, पहले आपके हार्डवेयर्स लगे होंगे, पहले सर्वर्स बनाए गए होंगे, पहले आपके क्लाइंट सर्वर ये सारी चीजें राउटर वगैरह ये सब लगाए गए होंगे, तब जाके जब ये सब लग चुके होंगे तब जाके आप क्या कर सकते हो, कंप्यूटर के थ्रू, सॉफ्टवेयर के थ्रू एक प्लेस से दूसरे प्लेस डेटा ट्रांसफर कर सकते हो। ऐसे ही आप शॉपिंग जो कर रहे हो तभी कर सकते हो, अगर आपको प्लेटफॉर्म बनाना है तो सबसे पहले क्या तैयार करना हो, नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर। तो हम ये बोल सकते हैं नेटवर्क के अंदर आपके हार्डवेयर्स आ जाएंगे, क्या आ जाएंगे, मेनली हार्डवेयर्स आ जाएंगे। अब हार्डवेयर्स में क्या क्या हो सकते हैं आपके यहाँ पे, जैसे आपका सर्वर्स हो गए, ठीक है, कितने सर्वर लगाने हैं, कितने कंप्यूटर्स लगाने हैं, कितने राउटर की जरूरत पड़ेगी आपको, ठीक है, क्या आपका नेटवर्क होगा, वायरलेस होगा कि वायर नेटवर्क होगा, या टीवी, मतलब किस टाइप के नेटवर्क को आप यूज करना चाहिए, इंटरनेट को यूज करना चाह रहे हैं, इंटरनेट थ्रू काम करना चाह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए मेरा कहने का मतलब है आप सब जानते हो लैन क्या होता है, आप सभी को फाइनल स्टूडेंट हो, आपको सबको पता है लैन क्या होता है, ठीक है। आप बताइए आप सबसे पहले क्या करते हो, कितने आपके पास कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, कितने आपके पास कंप्यूटर्स हैं, सबको एक स्विच के थ्रू, एक हब के थ्रू आप क्या करते हो, कनेक्ट करते हो। मैं एक छोटी सी बात कर रहा हूँ, एक रूम की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अगर राउटर की जरूरत होती है आप राउटर वगैरह भी लगाते हो, किसी एक को सर्वर बना देते हो, किसी एक कंप्यूटर क्या बना देते हो आप, सर्वर बना देते हो, सब इससे क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है अब इसके थ्रू आप क्या करते हो, आपका जो डेटा होता है एक कंप्यूटर का आप दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफर करते हो। कोई प्रिंटर होता है आप इसके थ्रू प्रिंटर को शेयर करा देते हो। मतलब इस टाइप के जो छोटे लेवल के काम है ये करने के लिए आपको ये इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ता है। जैसे मेरा कहने का मतलब है कि अगर आपको इसी तरह E-Commerce क्या करना है, स्टेब्लिश करना हो, प्लेटफॉर्म बनाना हो, तो आपको क्या-क्या डिवाइसेस, क्या-क्या हार्डवेयर, क्या-क्या चीज़ें लगेंगी वो आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है। तो इसीलिए देखिए मैंने यहाँ पे पॉइंट बाय पॉइंट चीज़ों को लिख भी दिया है। जैसे पहला यहाँ पे क्या है, नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में it decides the hardware such as computer server, computers कितने होंगे, सर्वर्स कितने होंगे, राउटर्स क्या लगेंगे, आप किस नेटवर्क का यूज करने जा रहे हो, आप केबल टीवी भी एक नेटवर्क होता है, आप उसका, उसके थ्रू आप लोगों के पास डेटा सेंड करोगे या उसको उसके थ्रू मैनेज करोगे लोगों को, आप कम्युनिकेशन करोगे या आपको जो भी आपको प्रोवाइड करना रिपोर्ट प्रोवाइड करोगे। साथ ही साथ या तो आप इंटरनेट का यूज करोगे या किसी वायरलेस नेटवर्क खुद से बनाओगे। तो मेरा कहना मतलब आप किस टाइप के इंफ्रास्ट्रक्चर का यूज करोगे अपने वर्क को करने के लिए। I hope यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर होंगी ना, क्या होता है आपका क्या नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में लोग क्या क्या चीज़ें मैनेज करेंगे। नेक्स्ट आपका यहाँ पे आता है, नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, multimedia content and network publishing infrastructure. आप ये सोचो मल्टीमीडिया का मतलब होता है मल्टीपल मीडिया, ठीक है, इसका मतलब है टेक्स्ट के फॉर्म में अगर आप मल्टीमीडिया कंटेंट मतलब ये समझ लो आप टेक्स्ट के फॉर्म में कम्युनिकेशन कर रहे हो, किसी से इमेज के फॉर्म में, वीडियो के फॉर्म में, ऑडियो के फॉर्म में, अगर इस तरीके से आप कम्युनिकेशन कर रहे हो तो सिंपल सी बात है वो कंटेंट क्या होगा आपका, मल्टीमीडिया कंटेंट होगा। तो इसका मतलब है कि आपने स्ट्रक्चर बना लिया, आपने क्या किया, स्ट्रक्चर बना लिया। अगर आपने स्ट्रक्चर बना लिया तो सिंपल सी बात है कि आपको अब क्या करना होगा कि अपना जो प्रोडक्ट है, आपका जो प्रोडक्ट है, आपकी जो सर्विस है, उसको आपको ग्राफिकल फॉर्म में शो कराना होगा। ऑडियो के थ्रू, वीडियो के थ्रू, इमेज के थ्रू, टेक्स्ट के थ्रू आपको क्या करना होगा, शो कराना होगा। ये होता है क्या, मल्टीमीडिया कंटेंट। और उसको पब्लिश करने का मतलब है आपको कोई वेबसाइट चाहिए। आपको यहाँ, यहाँ पे बात आती है कि इसके डब्ल्यू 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 की, इसका मतलब है आपको डब्ल्यू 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 चाहिए, आपको वेबसाइट चाहिए। आप यहाँ पे क्या करोगे, एच टी एम एल वगैरह से जो आपके क्या पेजेज बनते हैं वो सारे काम यहाँ पे करने होंगे। मतलब आपको एक एक क्या यूज करना होगा, जावा यूज करना होगा, या फिर आप बोल सकते हो कोई ना कोई ऐसे लैंग्वेज यूज करके आपको प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा, ठीक है। तभी जा करके आप अपने कंटेंट को पब्लिश कर सकते हो, अपने कंटेंट को शो करा सकते हो, अपने कंटेंट को दिखा सकते हो। आई होप कि ये बात यहाँ तक क्या होगी, क्लियर होगी। अगर इसमें भी आपको किसी टाइप कोई प्रॉब्लम होती है तो सेम वही, जैसे मैं यहाँ पे आपसे हमेशा बोलता हूँ, तो यहाँ पे आप देख लो, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा कि आपको क्या करना था, सिंपल सी बात है, यहाँ पे कोई इंफॉर्मेशन लेनी थी, आपको इंफॉर्मेशन सेंड करनी थी। मैं एक छोटे लेवल से समझा के इसलिए चल रहा हूं आपको कि आप चीजें समझ में आए। आपको इंफॉर्मेशन शेयर करानी थी, ठीक है। मान लेते हैं आपको इंफॉर्मेशन क्या करनी थी, शेयर करानी थी। अब आप बताइए, इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए आपके पास सबसे पहले मान लें दो कंप्यूटर्स होने चाहिए। दो क्या होने चाहिए, कंप्यूटर्स अलग-अलग एरिया में हैं, ठीक है। जब अलग-अलग एरिया में है तो सबसे पहला काम था कि आपने इन दोनों को कनेक्ट किया इंटरनेट बना करके, ये था नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल वन। दूसरा काम होगा यार आपको वेबसाइट बनानी पड़ेगी। अगर आपको चैटिंग करनी है आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन बनाना पड़ेगा, ठीक है। इसका मतलब है कि आपको अपने कंटेंट को डिस्प्ले कराने के लिए वेबसाइट्स बनानी पड़ेगी, ठीक है। तभी जाकर के आपका कंटेंट यहाँ पे डिस्प्ले करेगा, आपकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर होगी, नहीं तो शेयर नहीं होगी। आप बताइए अगर ब्राउजर ना होता, अगर ब्राउजर ना होता तो आप कोई इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते थे? नहीं, तो पहले ब्राउजर बनाना होगा आपको, पहले वो मीडिया कंटेंट को पब्लिश करने के लिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना होगा आपको। तो सेम उसी तरह से अगर आप अपने प्रोडक्ट को पूरा दिखाना चाहते हो, चाहे ऑडियो वीडियो किसी के थ्रू मल्टीमीडिया कंटेंट के थ्रू आप दिखाना चाहते हो, तो आपको, आपको डब्ल्यू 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 का हेल्प लेना होगा। आपको वेबसाइट्स क्या करनी पड़ेंगी, क्रिएट करनी पड़ेंगी, ठीक है, तभी जाके आप चीज़ों को डिस्प्ले करा पाओगे। तो दूसरा स्टेप यहाँ पे क्या हो गया आपका, दूसरा स्टेप क्या हो गया यहाँ पे multimedia content and network publishing. इसके अंदर ये सारी चीजें आ जाएंगी कि आप क्या-क्या यूज करके, अ, अपने कंटेंट को डिस्प्ले कराओगे। क्लियर है। तीसरा वर्क, चलिए ये तो हो गया, आपने नेटवर्क बना लिया, वेबसाइट बना लिया, आपका कंटेंट पब्लिश हो गया, ठीक है, पब्लिश हो गया। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे जैसे मैं इसकी अगर आपको नोट्स की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आपका multimedia content and network publishing infrastructure. इसमें क्या है आपका, it is responsible to show the product और सर्विसेज, मतलब क्या क्या सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हो इसको शो कराने का काम, ठीक है। इन दिस बेसिकली एचटीएमएल, मतलब जैसे मैंने एचटीएमएल लिख दिया है, बाकी आप किसी भी टाइप की रिप्रेजेंटेशन लैंग्वेज का यूज कर सकते हैं। Electronic book, W W W, इसका मतलब है इन सब का यूज होने वाला है इस, इस लेयर पे या फिर इस पार्ट पे आपका, ठीक है, क्योंकि ये दूसरा पार्ट था आपका। तो पहला पार्ट क्या था, नेटवर्क बना लिया। दूसरा पार्ट यहाँ पे क्या आ गया आपका कि आपने एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना लिया, वेबसाइट बना ली कि आप चीजों को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर है? देखिए देखिए अब यहाँ पे इस तीसरा क्या है आपका, messaging and information distribution infrastructure. इसका मतलब है, देखिए अब आपने बना तो लिया, लेकिन आपको क्या करना होगा यार, मैसेज भी करना होगा, ठीक है, क्योंकि कम्युनिकेशन तो करना पड़ेगा ना आपको। सिंपल सी बात है, अगर ऑर्डर प्रोसेस करना है, अगर ऑर्डर प्रोसेस करना है तो ऑर्डर कैसे प्रोसेस होगा, इनवॉइस कैसे जनरेट होगी, इनवॉइस कैसे जनरेट होगी। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आपको कैटलॉग की लिस्ट दिखानी है किसी को, अपना वहाँ शो कराना, तो कैसे शो होगा। मतलब आपको जो कम मैसेजिंग या किसी को आप टेक्स्ट मैसेज कर रहे हो, किसी को मेल के थ्रू मैसेज कर रहे हो, तो वो सारे प्रोसेस भी यहाँ पे आपको इस्टेब्लिश करने पड़ेंगे। उसके लिए भी आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल कुछ आपके पास फॉर्मेटेड मैसेज होते हैं, जैसे आप इनवॉइस, इनवॉइस का मतलब ये होता है ना, जो आपका प्रोडक्ट के साथ एक जो पेपर आता है, प्रोडक्ट के साथ एक पेपर आता है, उस पर आपका पूरा लिस्ट दिया होता है ना, पूरा आप, आपको इन्फॉर्मेशन डिटेल इन्फॉर्मेशन दी होती है कि आपने क्या चीज़ मंगवाई है, कौन कितने की है, क्या मतलब सब कुछ ऑर्डर नंबर वगैरह वहाँ पे लिखा होता है, वही इनवॉइस होती है आपकी, ठीक है। और ऑर्डर जब आप प्लेस करते हो तो एक ऑर्डर लिस्ट जनरेट होती होगी जो किसके पास जाती है, जो वेयर हाउस में होता है। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से आपका जितने फॉर्मेटेड मैसेज होते हैं, और इनफॉर्मेटेड मतलब होता है जैसे मेल की आपके पास आ जाती है, आपका मैसेज आता है, ट्रैकिंग कर सकते हो कि आपका जो नॉर्मल मैसेज आते हैं, जो मेल आती है उसको हम बोलते हैं इनफॉर्म अनफॉर्मेटेड मैसेज, मतलब उनका कोई फॉर्मेट नहीं होता है, लेकिन जो ऑर्डर होता है प्लेस होता है, जो आपका इनवॉइस आती है, जो प्रोडक्ट की लिस्ट आती है, ये सब चीज़ों के लिए क्या होता है आपका मैसेज एक फॉर्मेट फॉर्म में होता है। लेकिन ये सब चीज़ें आपको अलग से करनी होंगी, ठीक है। पब्लिश तो करा दिया आपने, अगर आप ये बोल सकते हो अगर आप, आपके पास ये सब सिस्टम नहीं होगा कि मैसेज को कैसे फॉर्मेटेड में कैसे भेजा जाए, किसके थ्रू भेजा जाए, तो, तो भी आप वर्क नहीं कर सकते, आप E-Commerce प्लेटफॉर्म पे सक्सेस नहीं हो सकते। आपका बेटर मैसेजिंग कम्युनिकेशन होना चाहिए, ठीक है, चाहे वो कस्टमर हो, चाहे सब किसी भी टाइप के लोग हों, उनसे आपका कम्युनिकेशन बेस्ट होना चाहिए, ठीक है। तो इसके अंदर आप ये हो जाएगा। तो आप कम्युनिकेशन कैसे करते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए ईडीआई वगैरह आप आगे अभी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जैसे मान लो यहाँ पे मैंने लिया तीस थर्ड वाला, यहाँ पे मैसेजिंग वाले में it is responsible to prepare and send the formatted and unformatted message, ठीक है। कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे सेंड करना है, ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, थर्ड लेवल की होती है, थर्ड लेयर की होती है, ठीक है। जैसे परचेज ऑर्डर जनरेट कराना है, इनवॉइस कैसे जनरेट हो, पैकिंग लिस्ट कैसे जनरेट होगी। अगर, अगर हम बात करें यहाँ पे इनफॉर्मेट, जैसे पर्सनल मैसेज भेजना उनको कि आपका डिलीवर हो चुका है, शिप हो चुका है, मैसेज आता रहता है ना आपको, आपके पास ईमेल्स करनी है, ठीक है। तो ये सारे वर्क आपके कहाँ आ जाएंगे, इस लेवल पे आ जाएंगे और ये करना ही पड़ेगा आपको, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क है सब, ये सब आपके E-commerce प्लेटफॉर्म में होते ही होते हैं फ्रेमवर्क में। ईडीआई से इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज, अब ये पढ़ेंगे आप, ठीक है, कि आपका डेट, इसका मतलब क्या होता है, ईडीआई के थ्रू आप क्या करते हो, इन्फॉर्मेशन सेंड करते हो, ठीक है, आपका डेटा इंटरचेंज होता रहता है। ईमेल के थ्रू करते हो, एचटीटीपी मतलब वेबसाइट के थ्रू कर लेते हो आप वहाँ पे कम्युनिकेशन, ठीक है, फीडबैक वगैरह रिव्यू वगैरह देते हो ना, वो सब किसके थ्रू होता है, वेबसाइट के थ्रू होता है। वहाँ पे कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है वहाँ पे, H T T P, S M T P, S M मतलब मेलिंग करते हो तो वहाँ पे एस एम टी पी यूज होगा, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये सब आप पढ़ चुके हैं। एफ टी पी आप कोई फाइल ट्रांसफर कर रहे हो, मतलब ये सारे चीज़ें यूज होने वाली हैं, इन सब चीज़ों पे आपको वर्क करना होगा, ठीक है, क्या करने के लिए, मैसेज वगैरह को सही तरीके से प्रिपेयर और सेंड करने के लिए। I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा आपका, ठीक। लास्ट आपका यहाँ पे है कॉमन बिजनेस सर्विस इंफ्रास्ट्रक्चर, इसका मतलब है कि आप ध्यान से देखें तो आपका नेटवर्क बन चुका है, कंप्लीट हार्डवेयर सिस्टम तैयार हो चुका है आपका, मल्टीमीडिया कंटेंट आप वेबसाइट वगैरह बना के पब्लिश कर चुके हो, पूरा का पूरा वर्क हो चुका है आपका। साथ ही साथ आप मैसेज वगैरह भी क्या कर चुके हो, फोकस को कैसे करना है, ठीक है, आपको तीनों क्लियर हो चुका है। तो लास्ट आपका यहाँ पे है कि बाइंग एंड सेलिंग का प्रोसेस कैसे होगा, सिक्योरिटी इश्यू होगी, अथराइज यूजर ही एक्सेस कर सकते हैं, कैटलॉग की लिस्ट कैसे दिखाई जाएगी, प्रोडक्ट लिस्ट कैसे दिखाई जाएगी, ये सारी चीजें, ठीक है, यहाँ पर आपका परफॉर्म होगा, मतलब प्रोसेस, अब रनिंग बोल सकते हो आप, यहाँ पे आ गया। जैसे मैं अगर यहाँ पे इसमें इसकी बात करूँ, यहाँ पे तो ये लिखा गया है कॉमन बिजनेस सर्विस इंफ्रास्ट्रक्चर में facilitating the buying and selling process, ठीक है। तो बाइंग एंड सेलिंग प्रोसेस क्या होगा वहां पे, ठीक है। सिक्योरिटी इशू, सिंपल सी बात है, आपको सिक्योरिटी बहुत बड़ा इशू है। अगर आपका डेटा, जो आपका क्रेडिट कार्ड है, आप सोचो आप पेमेंट कर, कस्टमर पेमेंट कर रहे हैं, अगर आप उनके डेटा को सिक्योर नहीं कर पाते हो तो आपका प्लेटफॉर्म कभी सक्सेस नहीं होगा, आपकी E-commerce कंपनी बंद हो जाएगी। ऑथेंटिकेशन, वही लोग वहां पे लॉगिन कर सकते हैं, वही लोग एक्सेस कर सकते हैं आपके प्लेटफॉर्म को जो ऑथेंटिकेटेड होंगे, जिनके पास यूजर नेम पासवर्ड होगा, जो वैलिड होंगे। इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट का भी इशू यहाँ पे, पेमेंट सिंपल सी बात है, यहाँ पे कैसे करवाना है, कितने आप, जैसे लोग यूपीआई से करवाते हैं, आप एटीएम से करवाते हैं, क्रेडिट कार्ड से करवाते हैं, डेबिट कार्ड से करवाते हैं, मोबाइल बैंकिंग, किसी भी तरीके से करवाते हैं, तो आप क्या क्या फैसिलिटी दे रहे हो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट के लिए, कैटलॉग आपकी लिस्ट कैसे किस तरीके से शो होगी, तो अगर इन सब चीज़ों को भी आपको मैनेज करना होगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका होगा इंफ्रास्ट्रक्चर क्या क्या है यहाँ पे ना, क्लियर है ना सभी को। तो यहाँ पे देखिएगा, पहला हो गया आपका, यहाँ पे पहला क्या हो गया, क्लियर हो गया आपका नेटवर्क बन गया। दूसरा क्या हो गया, मल्टीमीडिया कंटेंट आपका हमारा वेबसाइट बन गई। तीसरा मैसेज का मेलिंग कैसे करनी है, आपने सारी चीजें सही से कर ली है। चौथा क्या होगा, अब आप एग्जीक्यूट करने जा रहे हो तो एग्जीक्यूट करने के लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दो यार, पेमेंट कैसे करना है, ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे लिस्ट वगैरह कैसे शो करानी है, बाइंग सेलिंग का प्रोसेस क्या होगा, किस तरीके से लोग बाई सेलिंग आपके प्लेटफॉर्म से करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे क्या करनी, डिस्कस करनी। तो आई होप कि फ्रेमवर्क समझ में आया होगा और आपके माइंड में एक व्यू बन गया होगा, हाँ यार अगर हमको कभी भी एक छोटा मोटा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनाना भी है तो यार इतनी चीज़ें हमें परफॉर्म करनी होगी। ओके, तो जैसे आप, मैंने आपसे बताया ना, अभी मैं आपसे जब ये बताया था यार एक छोटा सा क्या है आपके पास, सिंपल सी बात है, प्लेटफॉर्म है, तो आप क्या करना चाहते हो, बस चलो ठीक है आप एक छोटा सा प्लेटफॉर्म बना लो यहाँ पे, छोटा सा प्लेटफॉर्म बना लो यहाँ पे, ठीक है, कि आपके पास तीन चार लोग हैं तो आपने क्या बना लिया, यहाँ कंप्यूटर बना लिया, तीन चार लोगों को आपस में ऐड कर लिया, ठीक है। इसके बाद आपने वेबसाइट बना दी, उस वेबसाइट के थ्रू ये भी एक्सेस कर रहे हैं, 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 क्लियर। इसके बाद आपने क्या किया, चलो ईमेल सिस्टम, सिंपल सी बात है, आपने यहाँ इंप्रूव कर लिया, अपना ईमेल सिस्टम इंप्रूव कर लिया, ईमेल के थ्रू मैसेज करोगे, साथ ही साथ आपने क्या किया वहाँ पे और सा, सारे मैसेज पैक वगैरह ले लिया, मैसेज प्लेटफॉर्म ले लिया, जिसके थ्रू आप नॉर्मल मैसेज भी, टेक्स्ट मैसेज भी कर सकते हैं इन सब चीज़ लोगों को यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद लास्ट में ये क्या प्रोसेस है यार, कैसे बाई सेल करना है, पेमेंट सिस्टम क्या होगा, कैसे पेमेंट होगा, लोग ऑथेंटिकेशन पर्सन ही आएंगे यहाँ पे, मतलब आप सबको एक लॉगिन पासवर्ड वगैरह दोगे। तो ये जो काम अभी कर रहे हो ना आप, ये सब किस लेवल पे आ जाएगा, लेवल फोर पे आ जाएगा। आई होप कि यार क्लियर हो चुका होगा आपको कि फ्रेमवर्क क्या होता है ई कॉमर्स का। चलिए स्टूडेंट्स, आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट में मिलते हैं हम लोग और नई टॉपिक के साथ। Okay, thank you.